Hello everyone, welcome to Beat the Street. इस वीडियो में हम DHFL के इक्विटी SHAREHOLDERS के बारे में बताएंगे, उन्हें क्या करना चाहिए, उनके आगे क्या सबसे बड़ी रिस्क है, आगे DHFL के इक्विटी SHAREHOLDERS को क्या मिलेगा और उन्हें यहाँ पे आगे क्या होगा, DHFL का शेयर DELIST होगा या नहीं। और इस वीडियो के दूसरे पार्ट में हम बताएंगे कि पिरामल एंटरप्राइज लिमिटेड के शेयर पे DHFL के बिड का क्या इम्पैक्ट आएगा। इस वीडियो में हम दोनों ही SHAREHOLDERS के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले कुछ फैक्ट्स। यहाँ पे पिरामल एंटरप्राइज ने DHFL को खरीदा है, करीबन सैंतीस से अड़तीस हज़ार करोड़ के बीच में खरीदा है और सत्तासी हज़ार करोड़ का टोटल डेप्थ है। अगर आप अभी यहाँ पे देखेंगे तो पिरामल लगभग 33% दे रहा है DHFL के लेंडर्स, NCD bond holders या FD holders. कुछ एक्सेप्शन है जैसे कि FD और NCD holders है, जिनका अगर 2 लाख रुपए तक का अमाउंट है तो उन्हें यहाँ पे फुल पेमेंट किया जाएगा। इस केस में मतलब अब जहाँ पे NCD और बाकी लेंडर्स को ही पैसा पूरा नहीं मिल रहा है तो इक्विटी SHAREHOLDERS को कैसा कुछ मिलेगा, अभी ये कैसे होगा और क्या होगा ये देख लीजिए। देखिए, पिरामल ने पहले भी बोला था कि हम लोग जैसे ही D DHFL को हम, हमें अगर मिलता है तो हम लोग इसे मर्ज कर देंगे Piramal commercial housing finance limited के साथ और पिरामल की जो दूसरी हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज है उनके साथ। उसी के साथ यहाँ पे कंपनी क्या करने वाली है, जो कंबाइंड एंटिटी होगी उसमें जो एग्जिस्टिंग DHFL के SHAREHOLDERS है उसका यहाँ पे बहुत ही कम स्टेक होगा या फिर बिल्कुल होगा ही नहीं। ऐसा बिल्कुल सेम केस अगर आप देखेंगे LVB और DCB bank, DBS bank में हुआ है। मतलब LVB के जो करंट SHAREHOLDERS हैं उनको आज DBS का एक भी शेयर नहीं मिला। LVB ने, LVB DBS के साथ जाके मर्ज हो गया, लेकिन जो LVB के SHAREHOLDERS थे उन्हें कुछ भी नहीं मिला। DBS का 100% होल्डिंग है और उन्हें 100% यहाँ पे दे दिया गया। इसमें LVB के अब कोई भी स्टेक नहीं है, ठीक है। तो अभी ये सब बातें हुई है कि कैसे होगा, अभी और जानना चाहते हैं हम एक एक चीज़ का आपको एक एक प्रूफ देंगे। देखिए, if win Piramal has offered to infuse 10,000 crore equity into DHFL through a reverse merger of PCHFL into DHFL. अभी देखिए ये भैया रिवर्स मर्जर क्या होता है। देखिए मैं रिवर्स मर्जर समझाऊं तो सबसे पहले रिवर्स मर्जर का मतलब ऐसा होता है कि जब छोटी कंपनी बड़ी कंपनी को खरीदती है तो उसे रिवर्स मर्जर कहा जाता है। इस केस में छोटी कंपनी हमारे लिए है DHFL। DHFL में सबसे पहले पिरामल जो है, प्रमोटर्स है वो 10,000 करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ करेंगे। 10,000 करोड़ रुपए जैसी जो DHFL के पास आएंगे उस DHFL, उस पैसों से DHFL Piramal की जो PCHFL है यानी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है उसको खरीद लेगा। अभी मर्ज्ड एंटिटी में क्या होगा, जो PCHFL के SHAREHOLDERS हैं यानी जो मेजर SHAREHOLDER PEL है तो पिरामल एंटरप्राइज लिमिटेड, उसका इतना ज़्यादा स्टेक हो जाएगा कि यहाँ पे जो एग्जिस्टिंग SHAREHOLDERS हैं उनका इक्विटी डाइल्यूशन बहुत ज़्यादा होगा। ये जो चीज़ मैंने आखिरी में बोली ये मैं आपको पाँच मिनट बाद और ढंग से समझाऊंगा। अभी के लिए आप इतना जान लीजिए कि जो मर्ज्ड एंटिटी बन, बनेगी उसमें जो DHFL के एग्जिस्टिंग SHAREHOLDERS है उसको कुछ भी नहीं मिलेगा और मिलेगा तो बहुत कम मिलेगा, ठीक है। अभी पिरामल ने एक और बात बोली थी कि जो मर्ज होगा उसके बाद यहाँ पे आपको मैं एक और प्रूफ दे रहा हूँ जो कि है इंडियन एक्सप्रेस में, जहाँ पे भी यही लिखा है the Piramals are likely to merge with their financial services business once the court clear, ठीक है। ये बात हो गई हमारी मर्जर की। अभी यहाँ पे क्या होगा, जो अभी मैंने जो आपको बताया कि कैसे इसका यहाँ पे डाइल्यूशन होगा। देखिए अभी मान लीजिए आप एग्जाम्पल के तौर पे समझिए कि 100 शेयर है DHFL के, ठीक है, और जैसे ही पिरामल यहाँ पे पैसे लगाएगा तो मान लीजिए पिरामल ने दस हज़ार, दस हज़ार शेयर और इशू हो गए, तो टोटल शेयर्स हो गए दस हज़ार सौ। लेकिन अभी पिरामल का जो स्टेक है अब वो दस हज़ार सौ की कंपनी में दस हज़ार शेयर्स का है, यानी उसका करीबन 99.99% स्टेक है। और जो पहले 100 SHAREHOLDERS थे जहाँ उनका यहाँ पे स्टेक 100% था, अब वो 0.01% रह गया, मतलब 99.99% का इरोजन है और यहाँ पे स्टेक का डाइल्यूशन भी है। उसी के अलावा अगर हम बात करते हैं तो इक्विटी SHAREHOLDERS को यहाँ पे ज़ीरो कैसे किया जाएगा। देखिए इसका सोर्स क्या है, सबसे पहले इसका सोर्स है कि not a penny to equity holders as DHFL bidders value firms share at zero. ये बिजनेस स्टैंडर्ड की एक रिपोर्ट है जहाँ पे कहा गया है कि DHFL के SHAREHOLDERS को यहाँ पे कुछ भी नहीं मिलेगा, उन्हें ज़ीरो कर दिया गया है। उसी के साथ कुछ और खबर है कि भैया जो यहाँ पे ओक ट्री है, पिरामल है और अडानी, इन तीनों ने भी इसको ज़ीरो ही वैल्यू किया था। मतलब आप कोई भी बिडर आए, अभी जो तीन ही बिडर है, अगर कल को ऐसा कुछ होता है कि भैया बिडिंग चेंज हो जाती है, अडानी को मिल जाता है या ओक ट्री को मिल जाता है, तो भी यहाँ पे जो valuation for equity SHAREHOLDERS है वो कुछ भी नहीं है, उन्हें कुछ नहीं दिया जा रहा है और देंगे तो भी बहुत कम देंगे, ठीक है। तो ये आपने समझा कि डाइल्यूशन कैसे होगा। डाइल्यूशन ऐसे हुआ कि भैया अभी के जो 100 SHAREHOLDERS हैं, जो 100 शेयर है वो बाद में 100% स्टेक से सीधा 0.01% स्टेक आ जाएगा। ये जैसा कि मैंने आपको स्क्रीन पे एक एग्जाम्पल के तौर पे समझाया है। अभी, अभी यहाँ पे बात होगी, आप पूछेंगे अगर भैया इतना ही सब कुछ खराब है तो अपर सर्किट क्यों लग रहे हैं? तो इसके पीछे बहुत ही सिंपल रीजन है, ये क्रेजी मैडनेस है। क्रेजी मैडनेस मतलब, मतलब पागलपंती है। अभी यहाँ पे ये बुल मार्केट है, अगर यहाँ पे आप मान के चलिए एक बुल मार्केट वो मार्केट होता है जहाँ पे अच्छी से अच्छी खबर को, ए, ब-, बेकार से बेकार की खबर को इग्नोर किया जाता है और छोटी-छोटी अच्छी खबरों को यहाँ पे बहुत ऊंचाइयों पे लेके जाया जाता है। मतलब हर बेकार खबर यहाँ इग्नोर होती है, वो बुल मार्केट है। अभी बेकार खबर क्या है कि भैया DHFL के इक्विटी SHAREHOLDERS को कुछ भी नहीं मिलने वाला है, फिर भी उसमें अपर सर्किट लग रहे हैं। और अभी अगर आप जानना चाहते हैं कि ऐसा कभी हुआ है क्या कि कोई कंपनी बंद होने वाली हो और उसमें अपर सर्किट लगे, बिल्कुल रिसेंट का ही केस ले लीजिए, लक्ष्मी विलास बैंक, 25 नवंबर को उसकी कंपनी की आखिरी ट्रेडिंग हुई थी बीएसई पे और 26 नवंबर को उसे DELIST कर दिया गया था। और आपको चौक-, चौंकना होगा कि 25 नवंबर को डी, एलवीबी के शेयर्स में अपर सर्किट लगा था। अब इसमें पागलपंती किसकी है? किसी की भी नहीं है। यहाँ पे इक्विटी और जो छोटे निवेशक थे उन्हें पता ही नहीं था कि उनके साथ क्या हो रहा है, और वैसे ही यहाँ पे DHFL में भी लोगों को नहीं पता है कि क्या होने वाला है।
इसलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। तेईस तारीख को एलवीबी में यहाँ पे सरकार ने बोला था कि हम इसे DELIST कर देंगे और डीबीएस बैंक को सौंप देंगे, और फिर भी लोगों ने यहाँ पे इसमें ट्रेडिंग करी और फिर भी इसमें अपर सर्किट लगे। और क्या हुआ, 25 तारीख को आखिरी ट्रेडिंग हुई और शाम को गवर्नमेंट एक नोटिफिकेशन निकालती कि कल से एलवीबी में ट्रेडिंग नहीं होगी। अभी इसमें गलती किसी की भी नहीं है, अभी भी इसका केस पेंडिंग है, पर मैं जानता हूं कि इस केस में आगे कुछ नहीं होने वाला है। अब वो मर्जर हो चुका है। एलवीबी के SHAREHOLDERS को करीबन 500 करोड़ का यहाँ पे नुकसान हुआ था, उस टाइम उतना मार्केट कैपिटलाइजेशन था। और अभी आप DHFL का मार्केट कैपिटलाइजेशन तो जानती है, करीबन हज़ार से हज़ार करोड़ के लगभग है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर एलवीबी में ऐसा हो सकता है तो आपके साथ भी हो सकता है, इसमें कोई चौंकने वाली बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। बस आपको सचेत रहना है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा पता होना चाहिए कि आपके साथ क्या हो रहा है। उसी के अलावा अगर मैं आपकी बा, और बात बताऊं तो retail investor should not be carried away by these defaulting companies being bought to top brands under IBC, as investors in majority of IBC cases have lost their entire capital. ये एक अमरेश करके यहाँ पे एक एनालिस्ट है जिन्होंने वापस एडवाइस दिए कि इस तरह के स्टॉक से दूर रहे। अभी अगर और जानना चाहते तो मैं आपको बता दूं, रुचि सोया में भी यहाँ पे इक्विटी डाइल्यूशन हुआ था। अभी के रुचि सोया के SHAREHOLDERS की बात नहीं हो रही, जो रुचि सोया के SHAREHOLDERS पहले थे, यानी करीबन जनवरी दो हज़ार बीस से पहले के जो SHAREHOLDERS थे उनके बात कर रहा हूँ। जब बीच में पहले जब रुचि सोया था उसे भी DELIST किया गया, उसकी भी ट्रेडिंग बंद हुई थी। और उसके बाद जब पतंजलि आया तो जो डाइल्यूशन किया गया था वो काफ़ी खतरनाक था। जिसके पास पहले के रुचि सोया सौ थे तो उसको केवल दस या एक ही दिया। तो इस तरह का यहाँ पे डाइल्यूशन किया गया है। तो आप समझिए कि यहाँ पे डाइल्यूशन ऑफ इक्विटी का मतलब क्या होता है और या फिर जीरो का मतलब क्या होता है। इसी के अलावा अब हम वीडियो के दूसरे पार्ट की बात करेंगे, पिरामल एंटरप्राइज के लिए कैसे ये एक डील अच्छी है। देखिए, आपको काफ़ी ज़्यादा असेट्स मिली है। DHFL ने का जो बिजनेस है वो रिटेल में ज़्यादा है और पिरामल का जो बिजनेस है वो कॉर्पोरेट में ज़्यादा है। तो इन दोनों को अभी मर्ज कर दिया जाएगा तो एक प्रॉपर एनबीएफसी कंपनी बन जाती है। कॉर्पोरेट प्लस रिटेल लेंडिंग दोनों को मिला के यहाँ पे एक अच्छी डाइवर्सिफिकेशन मिलेगी जिससे रिस्क कम होगी। और उसी के साथ यहाँ पे अगर कॉर्पोरेट हाउसिंग फाइनेंस बिजनेस जो होता है कॉर्पोरेट लेंडिंग का, वो थोड़ा रिस्की होता है, उसकी कॉस्ट टू कैपिटल भी ज़्यादा होती है, लेकिन रिटेल लेंडिंग थोड़ा अच्छा होता है, रिस्की नहीं होता है। तो इस तरीके से ये सारे फ़ायदे हैं। रिटेल लेंडिंग मिलते ही कंपनी को एक अच्छा फ़ायदा होगा। इसमें यहाँ पे री रेटिंग क्रेडिट रेटिंग की तरफ से होगी, portfolio effective use of capital होगा और एक थोड़ा बहुत बिजनेस में इंप्रूवमेंट आएगा। उसी के साथ आपको मिलता है DHFL का ह्यूज नेटवर्क और कस्टमर बेस। DHFL का काफ़ी कस्टमर बेस है। अगर आप देखेंगे तो आपने DHFL की ब्रांचेस ज़रूर देखी होंगी, लेकिन कभी पिरामल की इतनी ब्रांचेस नहीं देखी होंगी, क्योंकि पिरामल का इतना नेटवर्क नहीं है। तो ये सब चीज़ें हैं जो पिरामल एंटरप्राइज लिमिटेड के लिए पॉजिटिव है। अगर आप बात करें कि यहाँ पे और क्या हो सकता है, तो देखिए अभी मैं फाइनल आपको बता दूं कि इसमें आगे क्या होने वाला है। देखिए आप मान के चलिए ओक ट्री कैपिटल यहाँ पे है ना इस, इसके अगेंस्ट अपील फाइल करेगा, जो सीओसी ने डिसीजन लिया है उसके अगेंस्ट अपील फाइल होगी, ऐसा कुछ मार्केट की मीडिया रिपोर्ट्स में भी आ रहा है और कुछ एनालिस्ट का भी कहना है। अभी इसमें आगे एक और जो केस चल रहा है वो है एनसीएलटी में 20 जनवरी को आज कुछ सुनवाई हुई थी, वो FD होल्डर्स और NCD होल्डर्स से रिलेटेड है। तो काफ़ी लीगल इश्यूज हैं, एक दिन में ही पिरामल को नहीं मिलेगा, इसमें अभी टाइम लगेगा। लेकिन इस टाइम के बीच में हमें क्या करना है, जो DHFL के SHAREHOLDERS हैं उनके पास अगर शेयर प्रॉफिट में है तो ज़रूर निकाल दे, जल्द से जल्द निकाल दे, किसी भी तरह के अपर सर्किट के लालच में अपने यहाँ पे पूरी कैपिटल ना गंवा दे। मैं हर बार बोलता आया हूँ, हर वीडियो में बोलता आया हूँ और बार बार बोलूँगा कि capital protection is more important than capital appreciation. हमें पैसा बचाना है पैसा कमाने से पहले, ठीक है। तो ये सारी बातें रही है। और उसी के अलावा अभी कोई बहुत से लोग पूछना चाहते हैं DHFL DELIST होगा क्या? नहीं, DHFL DELIST नहीं होगा, क्योंकि अगर उसका मर्जर किया जा रहा है रिवर्स मर्जर, तो यहाँ पे DHFL DELIST नहीं होगा। बाद में एक DHFL, एक ऐसी DHFL होगी जिसमें पिरामल का बहुत ज़्यादा स्टेक होगा और एग्जिस्टिंग SHAREHOLDERS का स्टेक नहीं होगा। ये एकदम सिंपल सी बात है, आप जितनी बार, मैं हर बार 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 समझाता आया हूँ, लेकिन आप इस फैक्ट को नहीं नकार सकते कि यहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलेगा। इसमें सबसे भला यही है कि जल्द से जल्द निकलें, किसी भी तरह की छोटी मोटी ट्रेडिंग ना करें। अगर, अगर इसमें यहाँ पे DELIST कर, ए, DELIST नहीं बल्कि अगर ज़ीरो कर दिया गया तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, आपकी जितनी कैपिटल है पूरी नुकसान में चली जाएगी। अगर आपको ऐसी छोटे मोटे शेयर पेनी स्टॉक्स में ट्रेडिंग करनी है तो बाजार में बहुत है जहाँ पे कम से कम ज़ीरो तो नहीं होगा। यहाँ पे अगर आपने ट्रेडिंग किया तो एक रिस्क है कि इसे ज़ीरो कर दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें DHFL से दूर रहें, जिनके पास प्रॉफिट में ज़रूर निकालें और जिनके पास अभी भी नुकसान में तो अपनी यहाँ पे थोड़ी थोड़ी यहाँ पे क्वांटिटी निकालते हैं। लेकिन हमने तो कब से हम तो बोल रहे हैं, जब चालीस रुपये का शेयर था और जब अडानी, ओक ट्री इनकी बड़ी बड़ी बिड्स आ रही थी, बड़ी बड़ी खबरें आ रही थी, उस टाइम भी हमने बोला था कि मत लो, मत लो, मत लो। जब तक डील के अनसर्टेन, पूरी सर्टेनिटी नहीं आ जाती, पूरी खबर नहीं आ जाती, तब तक इस स्टॉक से दूर रहें। आप चाहें तो हमारा वीडियो देख लीजिएगा, ये वैसे भी हमारा DHFL पे चौथा वीडियो है। इससे पहले के जो तीन वीडियो थे, एक बैंक्स के ऊपर बताया था कि बैंक्स को कितना मिलेगा, एक F D N C D holders के लिए बताया था उन्हें कितना मिलेगा, और एक पिरामल की बिड का एनालिसिस किया था। अगर कोई देखना चाहता है कि हमने चालीस रुपये से कैसे इसको सेल यहाँ पे कॉल दिया था, उस वीडियो का लिंक भी हम शेयर कर देंगे। अब आगे क्या होगा, हम और भी जैसी कुछ नए अपडेट आएंगे DHFL के SHAREHOLDERS के लिए सबसे पहले वीडियो लेके आएंगे, ये हमारा आपसे वादा है। लेकिन उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ठीक है। ये वीडियो यहीं खत्म होता है। लाइक कीजिए अगर आपको पसंद आया हो तो, शेयर कीजिए सभी DHFL के SHAREHOLDERS के साथ, क्योंकि हमें काफ़ी लोगों ने पूछा है कि कैसे होगा, क्या होगा। अगर हम उन तक वापस हमें कमेंट में रिप्लाई ना कर पाए तो आप इतना शेयर कीजिए कि सब तक पहुंच पाए। और DHFL के SHAREHOLDERS को बताइए कि कैसे यहाँ पे एक बहुत बड़ा रिस्क है कि उनका पूरा का पूरा ये इन्वेस्टमेंट ही ज़ीरो हो जाएगा। और last, last but not the least, please subscribe our channel. Thank you.